sdr, जिसको हम कई बार Special Drawing Rights भी कहते हैं, ये इंटरनेशनल Monetary Fund द्वारा इशूड reserve assets माने जाते हैं। देसी भाषा में समझने की कोशिश करते हैं। जो जितने भी Countries हैं, जो इकोनॉमीज हैं, उनके जो सेंट्रल बैंक्स होते हैं वो अपने पैसे को पार्क करते हैं, यानी कि इन्वेस्ट करते हैं। एंड नॉर्मली वो इन्वेस्ट करते हैं reserve assets में, जिसको हम रिजर्व करेंसी भी बोलते हैं। एंड आपको ये पता ही होगा कि नॉर्मली रिजर्व करेंसी या रिजर्व एसेट आज के डेट में डॉलर्स हैं, यूरोज हैं, हालाँकि मेजरली डॉलर माना जाता है एंड बहुत माइनर वे में आप समझ सकते हैं लोग यूरोज में या पाउंड्स में भी रिजर्व करेंसी के तौर पे पार्क करते हैं अपनी इन्वेस्टमेंट, अपने फंड्स को। अब कई बार क्या होता है, कई बार कुछ क्राइसिस हो जाए तो कई बार डॉलर की अवेलेबिलिटी कम हो जाती है एंड उस टाइम पे चैलेंज ये रहता है कि कई इकोनॉमीज को अगर पैसे को पार्क करना है तो कहाँ पे वो पार्क कर सकती हैं, एंड वो चैलेंज को ओवरकम करने के लिए इंटरनेशनल Monetary Fund ने 1969 में Special Drawing Rights का कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस किया। एंड इनफैक्ट इसकी जो इंपॉर्टेंस थी, जब 2008 का ग्रेट फाइनेंशियल क्राइसिस हुआ और जब डॉलर की शॉर्टेज थी तो sdr में कई इकोनॉमीज ने इन्वेस्ट करना शुरू किया। sdr जो है वो कोई करेंसी नहीं है, वो इंटरनेशनल Monetary Fund द्वारा इशूड एक यूनिट है जिसको हम रिजर्व एसेट बोल सकते हैं, यानी कि ऐसा भी बोल सकते हैं ऑल्टरनेटिव रिजर्व एसेट, जो कि करेंसी नहीं है पर से, मगर ये जो यूनिट है, जो sdr है, ये रिप्रेजेंट होता है बाय फाइव करेंसीज, यानी कि it is represented by five currencies, जिसमें पहला डॉलर है, डॉलर का शेयर अंदाजन sdr में 40-42% के करीब रहता है। दूसरा यूरो है, उसका शेयर अंदाजन 30% के करीब रहता है। तीसरा china का remnibi है जो 2016 में इंट्रोड्यूस हुआ, यानी कि वो भी मेंबर है एंड उसका शेयर अंदाजन 10% रहता है। एंड बाकी जो दो हैं वो जापानीज येन है और यूरो है। यानी कि इसका मतलब ये एक unit of SDR is represented by the five currencies and उनका जो वेटेज है, जो शेयर है उस एक sdr में, वो मैंने अभी आपको बताया। ये sdr जो है हम जैसे या कॉर्पोरेट्स, प्राइवेट इंडिविजुअल्स नहीं होल्ड कर सकते, ये सिर्फ इकोनॉमीज के सेंट्रल बैंक के लिए होता है। यानी कि इसका मतलब ये sdr एक तरह से Special Drawing Rights हैं जो कि करेंसी नहीं है मगर एक यूनिट है। इन यूनिट्स को इसलिए इंट्रोड्यूस किया गया ताकि alternative to reserve currency assets जो हैं, अगर उनकी सप्लाई में कोई चैलेंज हो जाए, शॉर्टेज हो जाए या वॉलेटाइल हो जाए, तो उसके लिए इंटरनेशनल Monetary Fund ने एक तरह से अपनी एक रिप्रेजेंटेटिव, ऑल्टरनेटिव करेंसी एसेट निकाला। तो I hope आपको ये समझ आता होगा कि ये एक करेंसी पर से नहीं है, ये एक यूनिट है जहां पे सेंट्रल बैंक्स ही सिर्फ पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं, पार्क कर सकते हैं।